जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मैं bholi स्वागत करत हूँ आप सबके आपके अपन YouTube channel cook with Bholi में। तो संगवारी हो, आज मैं आप सबके बार खरबूजा मिल्क शेक के recipe लेकर आए हूँ, जो पिए में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बहुत ही ज़्यादा लाभदायक रथे। तो आओ देखथन एला कैसे बनाए जाथे। तो सबसे पहले एकरा मैं आधा किलो के लगभग खरबूजा ले ले हूँ, अच्छा से धो ले हूँ एला। अब एला छील लेना है। बहुत आदमी ऐसे हैं जेला एकर टेस्ट है बिल्कुल पसंद नहीं आए है ना, तो वही में महू शामिल हूँ। महू ला खरबूजा खाना बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन जब एला मिल्क शेक बना के पीथा ना तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगथे। यह हार्ट पेशेंट मन बर बहुत ज़्यादा लाभदायक है। रोग प्रतिरोधक क्षमता ला भी बढ़ाथे, पाचन शक्ति ला भी सुधारथे, ब्लड प्रेशर भी कम करथे, हड्डी मजबूत बनाथे। यह आँख वाँख के जो समस्या है ना, आँख के जो भी समस्या है वहू में बहुत ज़्यादा लाभदायक रथे। जे एसिडिटी बनथे हमन ला खाली पेट रहे के वजह से, या ऐसे भी आप मन ला अगर एसिडिटी के समस्या है वहू में बहुत ज़्यादा लाभदायक रथे। तो कुल मिला के मैं बहुत ज़्यादा पौष्टिक गुण हावे संगवारी हो, तो एला कैसे भी करके हमन ला खाना या पीना चाहिए है ना, एकर मात्रा शरीर में जाना चाहिए। लेकिन अगर कोई ला भी पसंद नहीं आए तो अगर ये तरीका से अपन बना के दो तो वह ज़रूर पीही एला। तो देखो स्लाइस में मैं यहाँ काट ले हूँ, एकर छिलका बहुत आसानी से उतर जाथे। देखो अब एकर जो बीज है एला अलग करे के मैं बहुत अच्छा तरीका लेके आहूँ, तो एला फेंकना बिल्कुल नहीं है। बहुत सारा recipe में एकर बीज ह बहुत काम आथे, जैसे हमन मोतीचूर के लड्डू बनाथन ओमे काम आथे, और ठंडी वाला जो लड्डू बनाथन या मिठाई बनाना है, बहुत सारा चीज़ ऐसे हमन ह बनाथन जेमे एकर बीज के बहुत ज़्यादा काम रथे। तो एला फेंकना बिल्कुल नहीं है। आगे मैं एकर recipe लेकर आहूँ और चलो आगे के प्रोसेस ला देख लेथन एकर। तब बस एला छील के इसने बड़े बड़े पीस में एला कटिंग करके रख लेना है हमन ला। अब एक मिक्सी के जार लेबो, जेमे हमन ह जूस वगैरह बनाथन ना, वही वाला मिक्सी के जार ले हो मैं हा। एमे एक कप से थोड़ा सा कम मैं हा शक्कर डाल दे हूँ, या ज़रूरत के अनुसार जितना भी मीठा आप, आप ला ज़रूरत है, जितना गिलास आप ला बनाना है जूस ओकर हिसाब से एकर आप मन ह शक्कर डालो। तो एकर मैं हा चार गिलास बनात हूँ, ओकर हिसाब से एकर मात्रा एकदम परफेक्ट है। पाँच से छः इलायची है जेला छील के ओकर बीज ला एमे डाल देबो हमन ह। अब एकर फ्रिज से निकाले हुए एकदम ठंडा दूध है, एला मैं मलाई सहित डालत हूँ। तो एमे लगभग आधा लीटर दूध डल जाही और ज़रूरत के हिसाब से अपन बाद में पानी या दूध मिला के और बढ़ा सकत हो एला। तो अभी एक साथ बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालना है हमन ला, नहीं तो यह फेंका जाथे कभी कभी है ना। जब जूस बनाथन मिक्सी जार में एला चलाथन ना, तो बहुत ज़्यादा अगर मात्रा में रही तो यह ढक्कन से बाहर फेंकाए के भी डर रहथे। तो अभी थोड़ा सा डालना है दूध ला, ओकर बाद बाद में पीसे के बाद में और मिला लेबो हमन हा।
तो चलो अब ढक्कन लगा लेबो और एला अच्छा से पीस के दिखात हूँ मैं आप मन ला। तो ये देखो बहुत अच्छा से यह पीस चुके हैं। बहुत ही आसान है एला बनाना और स्वाद तो इतना ज़्यादा टेस्टी हवे कि आप मन बनाहू ना तो हमेशा इसने ही बना के पीना पसंद करहु। तब एमे एक गिलास असन दूध और डाल देत हूँ मैं और ज़रूरत पड़ी तो आप मन दूध या पानी और मिला सकत हो एमे, है ना, अपन आवश्यकता अनुसार। अच्छा से एक बार मिक्स कर लेबो एला। और ना ही एमे कोई कलर डाले के ज़रूरत है और ना ही कोई और बहुत ज़्यादा चीज़ डाले के ज़रूरत है। और तैयार है हमार खरबूजा के मिल्क शेक। बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है संगवारी हो। तो चलो अब एला सर्व करथन। एकर ऊपर थोड़ा से बादाम के और पिस्ता के कतरन डाल देबो। ये पूरा ऑप्शनल है, आपके इच्छा है तो डालो और इच्छा नहीं है या आप लोग पसंद नहीं है या कोई भी कारण से आप मन नहीं डालना चाहो तो एला इसने भी पी सकते हो, इसने भी बहुत स्वादिष्ट लगथे। एला थोड़ा सा मैं डेकोरेट करे बर एकरा डालत हूँ। टूटी फ्रूटी है ओला भी डाल सकत हो, जैसने भी आप मन ला डेकोरेट करना है एकर आप मन कर सकत हो एला। अब ये देखो बहुत ही टेस्टी हमार खरबूजा के मिल्क शेक तैयार है। तो आप मन है एकदम ठंडा ठंडा मस्त सर्व करो, कोई भी मेहमान आ गए अपन घर में भी इंजॉय कर सकत हो एला। तो उम्मीद करत हूँ आप सब ला आज के recipe पसंद आए होही। अगर वीडियो पसंद आए होही तो वीडियो ला लाइक करो और अगर आप मन है चैनल में नवा हो तो सब्सक्राइब करे बर झन भुलाओ। तो चलो मिलथन अगले वीडियो में।